कोविट पॉजिटिव पाई जाने के बाद जहां बचन्स हॉस्पिटल में अपना इलाज करवा रहे हैं, वहीं अब पता चला है कि सिंगर अभीजीत भटाचारिया के बेटे धुरुफ की रिपोर्ट्स भी पॉजिटिव आई हैं। अभीजीत के बेटे धुरुफ भटाचारिया जो कि एक रेस्टराउन के मालिक हैं रिसेंटली कोविट पॉजिटिव पाई गए। अभीजीत ने ये बात खुद कन्फर्म की और बताया कि उनके बेटे को विदेश जाना था। हर विदेश यातरी को फ्लाइट बोट करने से पहले अपना कॉरना वाइरस के लिए टेस्ट कराना होता है और जब दुरुफ ने अपना टेस्ट कराया उनका रिजल्ट पॉजिटिव आया। बात करें सिम्टम्स की तो उनके बेटे को बस थोड़ा खासी जुखाम है और थैंक्फुली कोई कमभीर लक्षन नहीं है। दुरुफ ने खुद को अपने घर में ही कॉरिंटीन कर लिया है और वो सारे प्रिकॉशन्स ले रहे हैं। अभीजीत प्रेजेंटली कोलकता में शूटिंग कर रहे हैं और बेटे के टेस्ट रिजल्स पॉजिटिव आने के बाद उन्होंने भी अपना टेस्ट करवाया लेकिन उनकी रिपोर्ट्स नेगेटिव आई। और इसलिए ही इस कंटिनूइंग टूटूटूटूटूट बात करें बचन्स की तो अमिताब बचन, अभिशेग बचन, एश्वर्य राय बचन और उनकी बेटी आराध्या को कॉरिना वाइरस ने इंफेक्ट कर दिया है। पहले बिग बी और अभिशेग को हॉस्पिटल में अड्मिट किया गया और एश्वर्या और अराध्या ने खुद को घर पे ही क्वारिंटीन किया था। लेकिन जब उन्हें ब्रेथलेस्नेस फील होने लगी तो उन दोनों को भी हॉस्पिटल में शिफ्ट करा दिया गया। चारों का इलाज मुंबई के नानावती हॉस्पिटल में चल रहा है। We wish the बचन्स and drove a speedy recovery.